हालो फैंस मैं हूं दर्मेंद और आप देखरें चैनल यूर एक्जाम बोली आप सभी का आपके अपनी चैनल पर बहुत बहुत स्वागा थे तो फैंस आपको बताते हैं हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF Tatsman 2020 नियू एक्जाम डेट के बारे में जहां फैंस आपनों की जो डेट थी वो पोस्ट पॉन हो गई थी उसके बाद फिर से आपनों की नियू एक्जाम डेट आई है तो फैंस इससे पहले कि हम वीडियो में आंगे बढ़े हैं यदि आप चैनल पर नहीं है तो उसको सब्सक्राइब आवस करें साइड में आपको बैल आइकन दिख रहा होगा उसको भी ब्रेस कर लेना ताकि वीडियो का नोडिकेशन आपको टैम से मिल सके और हाड़ी सेंस आपको पता होगा हमारी हिंदी कंप्रीट हो चुकी थी सिर्फ अलंकार और चंद और रस एक तीन टॉपिक ही बचे थी हिंद स्टेडी में मन नहीं लग रहा है तो दोस्तों यहां पर मैं आपको एक तर्कीब बताने वाला हूं जिसकि आप लोग अपनी स्टेडी को अच्छा कर सकते हैं आपको जांच सकते हैं जिसकि आपका टाइम फालतों में बिलको न जाए वह भी बात हम यहां भी करेंगे तो बढ़ते हैं जानते हैं हर इक चीज को लेकिन आप चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब शेयर और वीडियो को लाइक करना बिलकुँ न भूले साइड में पैल आइकन होगा उसको प्रेस कर लेना ताकि आपको टाइम से मिलता रहे है तो आप देख पा रहे होगे हम आगे हैं स्लाइड में जहां पर मैंने उस फीडियाप को उपन कर रखा है जो कि आपके यहां पर और साइड पर आया है जियां दोस्तों आप जाएंगे बाकायदा विजिट करेंगे दोस्तों इसको थोड़ा टाइम हो गया है बट मैंने आपको यहां पर इंफॉर्मिशन नहीं दी थी तो मेरा इन इन इंफॉर्मिशन को देना बनता है और आप लोगों को नहीं कमेंट्स किये थी आप यहां पर देख सकते हैं क्या कैंडरी और दोगिक सुरक छबल और यह आपका चैनल दोहजार बीस को संड़े और यहां पर पहले वाला था वह साथ है दोहजार पीस ओके तो आपका है अपर टाइम दे दिया गया है कि इस तारी को आपका फिर से एक्जाम लिया जाएगा मतलब कि अभी जो हुआ नहीं था पोश्ट पॉन हो गया था तो आपका 6 सेप्टेंबर 2020 को आपका एक्जाम काइडेक्ट होना है अभी क्या है जून जूलाई आगास्त और क्या अगस्त के बास सेप्टेंबर तो मतलब कि आपके पास only two months है जून के बाद जूलाई आगास्त मतलब जून जो चली रहा है जूलाई आगस्त दो महीने बो और कुछ धाय महीने के सम्टिंग सम्टिंग आपके पास है अब आपको इस दौरान बिल्कुल इस चाड़ी में लग जाना है तैयारी अच्छी करनी है लेकिन दोस्तों हो क्या रहा है हो जे रहा है कि जैसे ही टाइम आप लोगों को मिलता है आप लोग अपनी तैयारी छोड़ देत हैं जहां दोस्तों भौत ही एक से दो परसेंट ऐसे चाड़ते हैं बाकी सब तयारी करना बंद कर देते हैं तो दोस्तों इसी चीज़ को देखते हुए मैं यहां पर एक आप लोगों के लिए जी के कुछ करके सेक्शन लाया हूं जिसमें आभी तक आप लोगोंने जो कोशनस मैं पूछूँगा वह स्कुष में आप वह स्कुष में भाग लीजिए गा मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिरकार आप लोगों से कैसे कैसे कॉश्चन यहां पर हम रखेंगे जैसे दोस्तों आप लोगों के अंदर एक इनाम जितने के साथ साथ अपने एक्जा और यहां पर इनाम राशी रहेगी 50 से लेकर 50,000 तक जी हां दोस्तों आप सही सुन रहे हैं और सही देख रहे हैं यहां पर आप फच्ट आते हैं और यहांदी कैड़ेट 100 भाग लिए तो दोस्तों 1st Binar को 50 रूपेज्ट मिलेंगे और 2nd को 40 इसी प्रिकार प्रिकार से आप यहां पर देख सकते हैं यदि 10,000 थन राइंद भाग ले रहे इस प्रिकास से आपको बता दें यह सबसे लास्ट में आप जीत रहें दसमें नमर पर 14 रुपी और एक लाग के डिट ने एक्जाम दिया टेस्ट में आपकी जुक्विजी स्टार्ट हो रही है और हो गई है तो दोस्तों फर्स्ट बिनर को यहां पर 50,000 रुपी के प्रावधान है और लास्ट वाले बिनर को यह आप किसी भी एक्जाम की कर रहे हो आई टी बीबी सी एएस एफ या फिर आपकी आर पी एफ इन सभी में इसी टाइप की जीकी कोशन्स आते हैं तो यहां पर आप लोगों को मता दू एक कोई आज लास्ट डे है यादि आप रेइश्टर कराना चाहते हैं यहां पर आठ बजी रात्री को इसका पेपर होगा मतलब की मायला इंकोज इस्टार्ट होगी आपको अपने आंसर देने हैं इसके बाद नैस्ट डेको इसका रिजल्ट आजाए का कौन बिना हुआ टॉप टैन ओकी तो फैंस चलिए यहां पर मैंने आपको बताया है और आप यह और बारा बजे तक ही कर पाएंगे उसके बाद बंद कर दिये जाएंगे है ना ओके फैंस तो पास रही सा पोलना चाहूंगा आप अवस्करने रेश्टेशन इससे आपको पढ़ाई भी मन भी लगेगा चूकि आप कोई जीतना चाहेंगे तो आपको पढ़ाई तो करना ही होगा और उसी पढ़ाई से आप अपने एक्जाम को क्रैक भी कर लेंगे ओके फैंस तो ठीक है डियर फैंस ओके टेक क्या लव्यों जैन जै भारत